नमस्कार, हेलो आदाव एंड वेलकम टू इन वीडियो गेम से यूट्यूब चैनल और आगा है हम लोग यहां सेकंड टेस्ट इंडिया वर्सिस इंग्लैंड का जहाँ पर इंडिया एक जिरो से पीछे चल रहा है उसका गेम प्ले प्रिक्शन लेकर रेल किकेट 20 में ही जिय दूसा टेस्ट मैच भी रियल किके 20 में होने वाला है अगर बात कर लो मैं टीम सेलेक्शन की तो भाई इस गेम में लिमिटेट प्लेयर्स होते है उनी में से हमने कोशिश कि बनाने की लेकिन काफी काफी नहीं थोड़ी बहुत अलग होंगी रियल टीम्स यह मैदान इस वक कॉल चुना है यहां पर इंडियन कप्तान ने और अगर टॉस जीतते हैं तो मुशली मैं बालिंग लेना चाहूंगा ताकि रंचेज के समय हमें आइडिया रहे किस तरह से करना है अगर जीतते हैं टॉस तो नहीं उपर वाला कुछ और ही चाहता है यहां पर टॉस हारा इं आउसमेंट नहीं हुआ है रियल मैच को लेकर किसी भी टीम का इसना लैंथम्स दोनों देशों के म्यूट रखा है कोगी मैं नहीं चाहता किसी का भी डिस्रेस्पेक्ट वाभी के लिए को गया धाम करने वाले एंट्री हो चुकी है मैच का आगाज होने वाले दर्शकों को आने को मिलने वाल है बहुत अच्छी बात है इंडिया में काफी लंबे समय के बाद दर्शक लाइव स्टेडियम में जा के मैस देखेंगे इंग्लेंड की टीम भी यहां पर एंट्री लेती हुई साउंड आउफ है ऑन कर देंगे हम लोग डिफिकल्टी की बात करें अभी यहां पर 20 ओर में 58 के बाद अब आ रही है हमारी बैटिंग गिल और शर्मा ने अभी तक पारी को संभाल के रखा है इंट्रस्टिंग होगा देखना कि मैं यहां से कैसे केलता हूं दस ओवर देखना है कि सर्वाइवल बनता है हमारे लिए या हम लोग रनों की बारिस करते हैं या फिर ठीक ठाक रिकट केलते हैं दो रन्स के साथ आगाश किया है इस चैशन का साथ पर पॉस्ताव इंडिया ना होगा यह स्टिटी जो अपना रहे है कि इंद बाज अब सम फैबरिश शॉट का चक्कर बाबु भाईया फैबरिश शॉट का इंसाइड आया जो कीपर के हाथ हो आओ लोग अपने फैबरिश शॉट के साथ गेम में थोड़ा लैग हो रहा है लिकने इसके बावजूद भी चौका लगा दिया पुजा रहा है पांच पे पहुँचें लेकिन आउट का इस ट्रोक की कोशिश बले पे लेना चाहते थे हलका सब पुश किया है गें पुश नहीं स्ट्रोक लिया था लेकिन शॉट खेलने का अंदाज पुश जैसा ही था दो रन सामने की तरब सीधा शॉट उचलते कूते गया है बचे गया है तो अच्छी बात लेक देख रहे हैं कितना भयानक लेने से सोच रहे हैं लेकिन यहां पर बीट भी हो जा रहे हैं अंगली गेंद पर शॉट के साथ देना चाहते हैं जवाब टाइमिंग बहुत काबिले तारीफ दो रन इस गेंद पर टाइमिंग एक बब फिर तारीफ होगी परफेक्ट ख ले सकते हैं स्विप शॉट इस बार पर आया नहीं बल्ले पर तयार रिस्क लेने के लिए और जी हां चॉट का एडवांस में शर्मा के बल्ले से इंडिया के सौ भी पूरे आपका कॉन्फिदेंस मीटर फुल हो चुका है अब तो भाई गैप में लॉप्ट इड़ के बार और बच गए क्या अटेम्ट किया है मिड़ॉफ कवर बीट हुए है और शर्मा के जो कॉन्फिदेंस है उसको तोड़ने की कोशिश करते हुए गेंदबाज कुछ अफसब्द कहते हुए या कुछ बातचीत करते हुए अभी क्लियर नहीं सुना है दे रहा बार ही अपने फ अप्टर शॉट के ज्यादा मौके लग नहीं रहें ग्राउंड शॉट ही लेंगे डायू लगाकर एक रन क्लोज बहुत ही एंपायर पे नहीं कहा है सभी कि लेकिन नौट आउट आता हुए ले रहे है स्विप शॉट का रिस्क लेकिन संभलके भारी पड़ जाएगा इसले तो बहुत खास है अरे फिर धोका देता हुआ यह कि अरे सरीर की क्या है पता नहीं था मुझे कि रियल के 20 में भी बक्स आते हैं और कोली ने आते फ्लिक के साथ इसे बेज दिया चार के लिमिट विकेट से सबसे शांदार शॉट आज के दिन का बैतरीन अंदाज में पहली गहन पर दो विकेट्स हम अपने फैरिस शॉट में गवा चुके अरे यह क्या हुआ चला ही नहीं कुछ पच गए इस तरीके से अपना फैरिस शॉट खेलने पर मजबूर अरे अब नहीं लूंगा अब लूंगा ही नहीं गलती कर रहा हूँ मैं यह इतनी भी बड़ी तीनों विकेट्स का सेम रहा है दो बार तो कीपर ने कह रही किया एक बार पता नहीं कैसे सरीर के लॉप्टेड ले रहे हैं जरूट थी नहीं और सिक्स के साथ एंड किया इस सेशन को चा गए फिर भी मैं यह कहूंगा यह जो अंत की दो वर में हमने दो विकेट गवा दे पढ़ेंगे हम दूसरे सेशन के आखरी दस ओवर की तरफ पचास पे दो सो बीस और जियां पंत और जड़े जा हमने दो विकेट बीच में गवाए हैं गिंदबाजी में नजर करें तो तीन विकेट के साथ बैस टॉप गिंदबाज लगते हुए तेज गिंदबाज के सामने भी थोड़ा बहुत ट्राय करना चाहेंगे अपना फैरिश शॉट में लगता है स्पिनर से ज्यादा बहतर खेलेंगा रे गया नहीं है लेकिन और रणिंग बहुत वीक लगती हुए अंदर चले गया तब दो ना सुरू किया चलिए पूरा किय नहीं तो फिर मतलब क्या दो रन गैप में खेलना चाहते हैं यह शॉट उचलता कूता यह गलती गर्दी लग रहा है थ्रो बहुत खराब रनिंग बहुत लेट थी हमारी पूरी की पूरी ओवर यहां पर देख सकते हैं लाश्ट गेन पर लेकिन बीट कर रहा है और अंदर साइड में बदलाओ, स्ट्राइक में रोटेट्शन हुआ था, जड़ी जा को बाडी पर हिट हुआ एगेन, अपस्टम पर थोड़ा दूर है गेन, दबाया है इसको रूम दिया एक्चली, हम दबाने की कोशिश करने हुआ है ते लेकिन गेन ऐसा लगा कि उंचा है तो उस साइड शॉट दिखा रहा है, तैमिंग में यकीन नहीं हो रहा है, साइड कॉंफिडेंस मीटर को और फुल ओन देना था, इसलिए जो मीटर है वो भी इतना परफेक्ट नहीं ही रेक्ट किया है, आउट हुए है, पंत असी के स्टाइक रेट से, लेकिन जटका जो हमें मिल जड़ी जा के साथ नहीं करेंगे, इन्होंने मिड विगेट पर से इस पार खेल दिया, जैसे कोहली ने खेला, तैसे शॉट वैसे ही जड़ी जाने इस बार से मंदाज में खेला है, चार, ऐसे समय यह शॉट आया है कि जब थोड़े से नर्वस लग रहे थे स्पिनर्स के स और लिजी अपने फैरिश शॉट, फैरिश शॉट ने टेस्ट में तो हमारी वाट लगा दिए बात कबूल करनी पड़ेगी, एक, दो, तीन, चार विकेट्स, कीपर को भी जाएका क्रेडिट, बहुत ही बढ़ियां कैच किया, और टक पे भेजा है यहाँ पे आश्मीन को, यह उमीद नहीं थी, रेखिए फिल्डिंग अटेम्ट देखे, अक्चुली जमीन पर सिर्फ घिसते हुए आई है, लेकिन, राइटा मीडियम फास्ट, उछलना नहीं चाहिए गेंद को, यादो भी जीरो पे आउट, शॉट जो है, जब भी आप खेलो स्ट्रोक, उछलना देखे, इंगलेंड की, लास्ट टाइम भी फिल्डिंग न जीताया था, इस बार भी परफॉर्मेंस लाजवाब, सीधा खेलना चाहते है, शॉट, बहतर है, बहतर है, बहतर है, टेफ लग रहा है, स्ट्रोक लेना, और वही किया, 49 से, जियां क्लोस नहीं लेंगे, बलता तो नहीं मिली, एक और गुडलेंड गेंड, पोजिशन में है, अरे जरुती नहीं इस तरह का शॉट की, इसा लगा गलस शॉट ले, आप दो भी ले रहा हूँ, ये एक और गलती बला डिसेन हो, गलती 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 नहीं, बचे, बहुत लेट स्टंप किया है, आपर कीपर ने, not out आया, मैडन की उम्मीज जैसी थी, वैसा ही हुआ है, अब फिल्डिंग इतना टाइट लगा दिया था, शर्मा के सामने रन ही नहीं बना पाई, लेंगे थोड़ा बहुत, स्ट्रोक उचलना नहीं अगेंड को, चलिए गैप में, तब तक तो आप सेफ हो, एक एक एरन, एक एरन, एक एरन, गल्ती, क्या, या, रिटन नहीं हुए साय, रिटन नहीं हुए और इसी के चक्कर में, दो निकाल दिया और out हुए, जितना अफसोस करो कम, एक तो आप इतना बैलन्स खेलना चाह रहे हो, उपर से इस गेम रिटन का बहुत वक्त लग जाता है दो दबा दिया था, और रिटन हुए ही नहीं प्लेयर, तार कुशिश बैक फुट पर डिफेंस की, इस पर भी बीट होते हुए, तो दूसरा से इंडिया ने सरवायू किया है, लेकिन हालत खराब, पूरी तरह से ये से इंगलेंड के नाम, मैं दस ओवर सुरू के खेलने क कुशिश कर रहा हूँ यहां पर थर्ड सेर्शन की सुरुवात में, और उमीद यही है कि सर्वायू करा हूँ, जितने रन हो सकते हैं, पांच, दस, बीस, तीस, जितना हो सकते हैं, पुश कर रहा हूँ, क्योंकि बैटिंग हमारी है, मैंने बहुत खराब की दूसरे से शेर अब ही तक शॉक में, अब ही तक शॉक में, अब फैवरिट शॉट खेलने से बहुत मुस्किल से रोगा है, मैंने अपने आपको, ऐसा लग रहा था साहिए, ले लूँ, ले लूँ, लेकिन फिर रंद में देखा कि 9 विकर्ट है, मतलब नहीं है, तो अवाइड किया, दो र स्विप शॉट का रिस्क, और रं जोडेंगे, दो यहाँ पर, अच्छी फिलिंग आती है, स्विप शॉट एक ऐसा शॉट है न, बहुत परफेक्ट होना पड़े है, आपको टाइमिंग में, और पोजिशन नहीं बाडी के, अपसाइड गेंद की, फिर से वापसे, और टेस्ट मैच और बढ़ियां बैटिंग करते हुए, सर्वावी भी कर रहे है, रन भी बना रहे है, चलिए थोड़ी गेंद को लिव भी करके दिखा दे है, हाई, यह वही न बात, फिलिंग सही में एक टेस्ट मैच वाली आ रही है, लिव के लिव, देखना होगा मैड़न ह आने ने, हमने डिसाइड किया, और जी हाँ, हम इतना अच्छा खेल रहते हैं, पांच ओवर में, फिर एक गलती की और इस बार आपको मौका था ही निए, यह गलती आपकी एंड अप दे इनिंग हो गई, बुम रहा आउट हुए, पचाव इस में बारा, लेकिन एक इनिंग का अगाज, एंपायर्स की एंट्री, उसे बीचे टीम इंडिया, पहली इनिंग की लीड बहुत ही कम है, तो गिनबाजों को स्ट्राइक तो करना पड़ेगा आज के दिन, और कोशिश करनी है कि कम से कम तीन विकेट मिल जाए, मज़ा आ जाएगा, इंडियन इंग नहीं लिया, तो काम बन जाएगा, इंगलेंड के खिलाडी दोनों बाद चीत करते हुए, इरस लिया है, ये मैं उमीद कर रहा था, बीना खाता खोले अगर विकेट मिल जाता है, इससे बेटर क्या होगा, मैं लिया, बैट बैट तो नहीं लगाए, अब इस गेम में अचा बुम्रा गौट दो फर्स विकेट, हिंगलेंड की हालत सुरुवात में हो गई है, खराब, जी हाँ जाना होगा, आउट पवेलियन आपको, और इंडिया खुशी मना सकता है, बीना कोई रन दिये, पहला विकेट गिरा दिया है, और उमीद करते है, ये परफॉमस कंटीनर है, बाखी की चार ओवर में भी, आउट वाएं, बंस, जी रोपे, ये कर दिये, गेंद, और पहला रन, जी हाँ, पहला रन आता हो, मैडन नहीं जाने दिया है, ओवर इंगलेंड में, वो भी लगता है, हमें ही फॉलो कर रहे है, कि मैडन नहीं जानेंगे, बढ़िया फॉ ये कहां से आ गया, ओफ है कमेंटरी, ये है को गया, मेरे फॉक्वस की पूरी बाट लगा दिया, अच्छी बात है, खामोश नहीं, अभी भी खामोश नहीं, एक रन आ चुका है, मैडन नहीं जाएगा, ये ओवर भी, पर इनको चुप करा हो कोई, मुझे सेटिंग से देखने को मिल सकता है, मैच के अभार में, इंग्लिस कमेंटरी अपनी ही चालो, डियारस ले लिया गया है, यहाँ पर, अब बल्ले का वाज आया है, मुझे बस वही देखना है, अब यहाँ पर तो यह तो आगे दिखा दिया, रिपले इतना आगे नहीं दिखाने की जरू यहाँ हमें सफलता मिलती हुई, और शर्मा का पिछला ओवर मैंडन गया था, यह ओवर विकेट टिकर सा भी तो तो हुआ, एक बहुत अच्छी चीज यह हुई है, इंग्लेंड के दोनों रिव्यूज लॉस्ट हो चुके है, और अब शर्मा का सेलिबरेशन देखिए, हाई साउंड, कमेंटरी ओफ है, यहाँ फुल पेस थी, यहाँ फुल स्लो, और रे, डिफेंस ने बच्चा लिया, चार और समाप, रैटी लैप्टी की जोड़ी, लेकिन ओवर विकेटी आना पसंद किया है, एजिस का चांस कम लग रहा है, एजिस की उमीद खेलें तो मतल बार रेवा, इस बार खेला है, बैक्फुट पे हो भी, आखरी गेन, इस टॉंस पे करनी थी, गल्ती की मैंने, डॉट रहता हुआ, एक रन फिर आया, एंड अप दे डे होता हुआ, निगाह होंगे स्कोर कार्ड पे, इंग्लेंड कितने विकेट गमाए है, और अभी के लि 60-70 तो होगा, 60-70 के आसपास, पॉप आउट हुए, और यहां पर गिंदबाल जी में देख सकते हैं, दो भी कटी आदों ने निकाला है, देखते हैं, आने वाले समय में क्या होता है, प्लीज यार आप लाइक जरू कर देना वीडियो को, अगर आप यहां तक देख रहे हो आप लाइक जरू कर देख रहे होगा है, यहां एजड़ा जया आप लाइक यहां पूर में देख रहे हो जरू को, पुप आप जरू हो एाप टार के सकते हाइक हैं, यहां इते हैं